Welcome दोस्तों, स्वागत है आपका हमारी इस चैनल में। आज हम देखेंगे Two port network का Y parameter method. Y parameter method का पहला सिंपल न्यूमेरिकल मैं अभी लेने वाला हूँ, उसके बाद एक कॉम्प्लिकेटेड लूँगा, पहले ये सिंपल ले लेता हूँ। देखिए यहाँ हमें twenty ohm, fifty ohm, ten ohm के रजिस्टर है, V one, I one, V two, I two. अब ये सर्किट हमें सॉल्व करना है और हमें पैरामीटर्स Y parameters निकालने हैं, जैसे कि Y one one, Y one two, Y two one, Y two two. ठीक है, तो पहले Y parameter का इक्वेशन बाय डेफिनेशन हम अभी लिखते हैं। तो ठीक है, देखिए I one is equals to Y one one V one plus Y one two V two, I two is equals to Y two one V one plus Y two two V two. देखिए ये दो इक्वेशंस हमने यहाँ लिखे और हमें ये चार पैरामीटर्स निकालने। तो हम यहाँ के वी एल लगा सकते हैं या तो फिर हम Y one one, Y one two, Y two one, Y two two निकालने के लिए we one we to एक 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 केस में एक एक केस लेकर वो शॉर्ट कर सकते। तो पहले हम वो शॉर्ट वाला मेथड पहले इस्तेमाल करते। तो ठीक है, put V one equal to zero. पहला केस हम क्या लेंगे, put V one equal to zero. अगर हम we one को जीरो पुट करते तो सर्किट हमारा कैसे बनेगा, देखिए। देखिए यहाँ हमने we one को जीरो किया, इसीलिए ये ट्वेंटी ओम का जो रजिस्टर था वो रिडंडेंट ब्रांच हो गई, क्योंकि we one अगर जीरो किया है तो यहाँ शॉर्ट सर्किट करंट फ्लो होगा और वो जो शॉर्ट सर्किट करंट होगा वो इस रिडंडेंट ये रिडंडेंट ब्रांच हो जाएगी और ट्वेंटी ओम के रजिस्टर में से कोई भी करंट नहीं जाएगा क्योंकि वो शॉर्ट हो जाएगा। इसीलिए मैंने फिफ्टी ओम और टेन ओम नीचे निकाला है और वो कंसीडर करके हमें पैरामीटर्स निकालने। तो पहले हमने we one को ज़ीरो किया है तो हमें कौन कौन से पैरामीटर मिलेंगे, Y one two is equals to I one upon V two, Y two two is equals to I two by V two. ये दोनों पैरामीटर्स हमें यहाँ मिलेंगे। ठीक है, तो अभी इसे हम रिड्यूस करते हैं, इस सर्किट को हम रिड्यूस करते हैं। तो कैसे आएगा हमारा सर्किट, तो यहाँ हमने सर्किट रिड्यूस किया है, तो यहाँ फिफ्टी पैरेलल टू टेन, इसलिए eight point three three ohm यहाँ इसकी वैल्यू आई। तो हम अभी लिख सकते हैं कि V two divided by I two is equals to eight point three three, और हमें पता है हमें क्या निकालना है, I two by V two, इसलिए इसके हमें वाई टू टू मिलेगा I two by V two से, तो इसका रेसिप्रोकल हम लेते हैं। Therefore Y two two that is equals to I two by V two that is equals to one by eight point three three that is equals to, तो अभी हमें मिला है Y two two point one two ohm, point one two siemens sorry, क्योंकि ये है हमारा Y parameter और Y हमारा हमेशा क्या रहता है, Z मतलब इम्पीडेंस और Y मतलब एडमिटेंस, और इसीलिए वो हम सीमेंस में लिखते हैं, तो ओम का उल्टा सीमेंस, ठीक है। तो अभी हमें वाई टू टू मिला है, अभी हमें सेकंड क्या चाहिए, इस इसी केस से वाई वन टू चाहिए, तो हम लिख सकते हैं Y one two is equals to I one by V two. तो हमें यहाँ से we to पता चल जाएगा। We to कैसे पता चल जाएगा, I two by V two क्या है, one by eight point three three. तो we to अगर यहाँ गया और एट पॉइंट थ्री थ्री यहाँ आया तो we to हमें क्या मिलेगा, eight point three three I two. लेकिन I one की जो वैल्यू है वो हमें पहले निकालनी पड़ेगी in terms of I two, इसीलिए वो हम पहले निकालते I one. So I one अगर हमें यहाँ निकालना है तो हम कैसे निकालते हैं, ये आई टू यहाँ से करंट आया, या आई टू यहाँ से डिवाइड हो गया, तो हम यहाँ करंट डिवाइडर लगा सकते हैं। I two into ten, opposite opposite branch ये हो गई इसके, so I two into ten divided by ten plus fifty, ऐसा हम current divider rule I one निकालने के लिए लगाते। लेकिन ये I one जो है वो आई टू के एग्जैक्टली अपोजिट है, तो हम I one निकालने के लिए हमें पहले ये करंट यहाँ यहाँ एक आ रहा है, यहाँ एक जा रहा है, इसका डिवाइड हो रहा है, तो ये जो करंट है यहाँ जाने वाला करंट उसे हम नोट डाउन करते हैं आई टू डैश। सो अगर हमने इसे I two dash note down किया तो ये आई टू डैश और I one exactly opposite है। सो आई टू डैश जो हम निकालेंगे करंट डिवाइडर रूल से तो वो क्या आएगा, I two dash is equals to minus I one. So पहले निकालते हैं आई टू डैश। सो हम आई टू डैश कैसे निकाल सकते हैं, I two dash that is equals to I two into ten divided by ten plus fifty. So ten by sixty I two, ये क्या है I two dash. Therefore I two dash that is equals to one by six I two.
हमें चाहिए I one, और I one हमें हमें पता है I one is equals to minus I two dash, therefore I one equal to minus one by six I two. So हमें अभी I one in terms of I two मिला है और हमें पता we to we to भी हमें पता है अभी, V two is equals to V two देखिए यहाँ we to क्या आएगा, V two by I two eight point three three है, तो V two is equals to eight point three three I two, V two is equals to eight point three three I two. तो अभी हमें वाई वन टू निकाल सकते हैं। अभी हम Y one two is equals to I one divided by V two, और I one हमने अभी निकाला minus one by six I two, minus one by six I two divided by V two eight point three three I two. So I two I two यहाँ कट हो जाएगा और minus one by six divided by eight point three three, this is our Y one two. तो हमारा वाई वन टू आया minus zero point zero two. अब हम फर्स्ट केस से हमने टू पैरामीटर्स निकाले, अभी remaining two parameters second case से निकालेंगे। So put V two equal to zero now. तो we to को हमने अगर जीरो किया तो सर्किट कैसे आएगा? तो देखिए यहाँ ये ओरिजिनल सर्किट है, अगर हम we to को जीरो करते तो ये टेन ओम रेजिस्टर यहाँ से शॉर्ट हो जाएगा और इसीलिए टेन ओम ये रिडंडेंट ब्रांच हो जाएगी और हमें only fifty ohm twenty ohm consider करना पड़ेगा और we to यहाँ शॉर्ट हो जाएगा और V one I one present रहेगा और आई टू भी प्रेजेंट रहेगा। तो हमारा सर्किट देखिए ये बना twenty ohm fifty ohm V two short V one I one I two. Okay, तो इसी सर्किट को हम अभी रिड्यूस करते हैं। तो देखिए आफ्टर रिडक्शन हमें क्या मिला, ये देखिए fifty parallel to twenty fourteen point twenty eight ohm. So अभी हम लिख सकते हैं यहाँ से कि V one by I one that is equals to fourteen point twenty eight, और इसी से हम क्या निकाल सकते हैं हमारा Y one one, Y one one हम क्या निकाल सकते हैं, I one by V one that is equals to one by fourteen point twenty eight that is equals to zero point zero seven zero point zero seven siemens. देखिए हमने यहाँ we to को जीरो किया था तो हमें कौन से पैरामीटर मिलने वाले थे वैसे भी, Y one one is equals to I one by V one and Y two one that is equals to I two by V one. देखिए यहाँ Y one one is equals to I one by V one, Y two one is equals to I two by V one. तो अभी हमें मिल गया है हमारा वाई वन वन।
Y one one अभी हमें मिला है और अभी हमें निकालना है वाई टू वन, और वाई टू वन निकालने के लिए हमें क्या चाहिए, I two by V one. तो ये जो आई टू है ये हमें अभी निकालना है। तो सिमिलरली हम करंट डिवाइडर रूल इस्तेमाल करेंगे और ये I one यहाँ जा रहा है तो यहाँ क्या जाएगा, डिस्ट्रीब्यूटेड करंट यहाँ जाएगा, यहाँ से कुछ करंट जाएगा, यहाँ से कुछ करंट जाएगा। तो यहाँ से जो जाएगा इसे हम डिनोट करते हैं I one dash से, ये I one dash और ये I one dash और आई टू एग्जैक्टली अपोजिट है, तो हम यहाँ लिख सकते हैं I one dash is equals to minus I two. तो I one dash निकालने के लिए करंट डिवीजन रूल हम यहाँ लगा रहे, तो वो कैसे लगेगा, I one dash is equals to I one into opposite branch, मतलब I one into twenty divided by twenty plus fifty, total total resistances twenty plus fifty नीचे आएगा। तो देखिए यहाँ मैंने वही लिखा है, I one dash is equals to I one into twenty divide by twenty plus fifty. So हमारा I one dash आया two by seven I one, और हमें पता है I one dash is equals to minus I two, so I two that is equals to minus I one dash that is equals to minus two by seven I one. This is our I two. So हमें अभी आई टू तो मिला है, लेकिन अभी हमें क्या निकालना है, Y two one is equals to I two by V one. I two in terms of I one हमें मिला है और V one in terms of I one हम यहाँ से डिनोट कर सकते हैं, V one is equals to fourteen point twenty eight into I one. So V one is equals to fourteen point twenty eight into I one. So अभी हमें मिल सकता है हमारा Y two one that is equals to I two by V one that is equals to minus two by seven divided by fourteen point twenty eight. I one I one cancel हो जाएगा और हमें ये वाई टू वन सीमेंस में मिलेगा minus zero point zero two siemens. So हमें अभी सब parameters मिल गए, वाई टू वन मिला यहाँ, यहाँ हमें मिला Y one one, Y one two और वाई टू टू। सो हम अभी इसे मैट्रिक्स फॉर्म में लिखते हैं। मैट्रिक्स फॉर्म में कैसे लिखते हैं, y is equals to Y one one, Y one two, Y two one, Y two two. हमारा वाई वन वन क्या था, वाई वन वन था zero point zero seven, zero point zero seven. Y one two, Y one two था minus zero point zero two, minus zero point zero two. Y two one वही था minus zero point zero two और Y two two, Y two two zero point one two.
zero point one two. So ये है हमारा फाइनल आंसर। Thank you दोस्तों। अगर आपने मेरा चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया इसे सब्सक्राइब कीजिए। Thank you for watching again.